Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो नई Central Govt की वैकेंसी निकली है Pharmacist की, तो इसमें हम देखेंगे डिटेल पर कितनी पोस्टें हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, Syllabus किस तरीके से रहेगा, आपको प्रिपरेशन किस तरीके से करनी होगी। तो डिटेल वीडियो रहेगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो इसमें जो हम बात करेंगे Government of India Department of Atomic Energy में ये वैकेंसी रहेगी। तो ये वैकेंसी आपको तमिलनाडु में आपको इसकी पोस्टिंग देखने को मिलेगी। तो इसमें जो है वैकेंसी की बात करें, Pharmacist की पोस्ट है, ये जो सभी पोस्टें हैं गवर्नमेंट वैकेंसी है, Central Govt की पोस्टें रहेंगी। तो इसमें जो है अलग-अलग पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही आपको सारी चीज़ें रहेंगी। इसके साथ यहाँ पे फिजियोथेरेपिस्ट की भी पोस्ट आपको इसमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो में हम डिटेल पर बात करेंगे। और नर्स की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, साथ में पैथोलॉजी की, रेडियोलॉजी की, ठीक है, अलग-अलग पोस्ट आपको दिखेंगी। यहाँ पे आप देखें Pharmacist की जो है पोस्ट रहेगी। तो लेवल जो है लेवल 5 की पोस्ट है। सैलरी जो इसमें आपको मिलेगी 29,200 जो है आपको इन हैंड जो है सैलरी मिलेगी। इसके साथ ही टोटल पोस्टें जो है आपको 14 पोस्टें दिखेंगी। मैक्सिमम एज जो है जनरल कैटेगरी के लिए 25 इयर्स रहेगी। एस सी एस टी को जो है 5 इयर्स का रिलैक्सेशन प्रोवाइड होता है और ओ बी सी को 3 इयर्स का जो है इसमें रिलैक्सेशन मिलेगा। तो आगे हम देखेंगे डिटेल पर किस तरीके से रहेगा। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट में आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसके साथ ही आपको यहाँ पे अगर आप देखें तो ई सी जी टेक्नीशियन की भी पोस्ट रहेगी, ऑर्थोपेडिक टेक्नीशियन की भी पोस्ट रहेगी। तो इसमें हम अभी डिटेल पर सिर्फ Pharmacist की बात करेंगे। तो ये वैकेंसी आपकी तमिलनाडु में देखने को आपको मिलेगी। इसके साथ ही ग्रुप ए की भी पोस्ट आपको इसमें मिलेंगी। अब सीधे बात करते हैं क्वालिफिकेशन जो है इसमें क्या मांगी गई है, age limit किस तरीके से रहेगी और अदर कैटेगरी में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अगर हम अगर Pharmacist की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Pharmacist की जो पोस्ट रहेगी ग्रुप सी की पोस्ट रहेगी और इसमें जो क्राइटेरिया रहेगा डिप्लोमा इन Pharmacist आपने करा होना चाहिए, साथ में जो 3 महीने की ट्रेनिंग होती है वो आपने करी होनी चाहिए, साथ में रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए फार्मेसी काउंसिल में या फिर स्टेट में हो या फिर आपका सेंट्रल में होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है क्राइटेरिया आपका रहेगा। तो इसमें देखिए किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस माना नहीं गया है, तो आप अगर एक्सपीरियंसड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं, तो तब भी आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वैकेंसी ऑल इंडिया है, कोई भी कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो क्राइटेरिया मैंने बता दिया, डिप्लोमा होना चाहिए मिनिमम 2 ईयर का, साथ में 3 महीने की जो ट्रेनिंग रहती है वो होनी चाहिए, इंटर्नशिप ट्रेनिंग, और रजिस्ट्रेशन आपका फार्मेसी का होना चाहिए। इसके साथ ही जो एज रहेगी वो 18 से 25 इयर्स रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सैलरी आपको यहाँ पे लेवल 5 की देखने को मिलेगी Central Govt के अंदर जो रहता है। उसके बाद आपको जो है इंक्रीमेंट भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वेतन भत्ता जो आपको रहता है, महंगाई भत्ता, तो बाद में ये सैलरी आपकी बढ़ते रहती है हर साल की दर।
तो ये सारी चीज़ें होंगी। अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस आपको किस तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इसका कोड देख लें तो पी एच एम ज़ीरो वन जो है इसका कोड रहेगा। पोस्ट कोड यहाँ पर आपको देखना होगा। तो इसमें जो क्राइटेरिया रहेगा, प्रीलिम्स एग्ज़ाम रहेगा, जिसमें कि सीबीटी मोड में एग्ज़ाम कराया जाएगा, जिसमें कि मैथ्स के क्वेश्चन, साइंस के क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन जो हैं रहेंगे। तो प्रीलिम्स आपका रहेगा। इसके बाद जब आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लेंगे उसके बाद आपका मेंस होगा। तो जो क्वेश्चंस रहेंगे, टोटल क्वेश्चन जो आपको रहेंगे वो 50 एमसीक्यू क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और आपका जो है इसमें नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी। अगर सही उत्तर करेंगे तो आपको जो है थ्री मार्क्स मिलेंगे, गलत करने में one marks deduct negative marking में हो जाएगा। इसके साथ ही आपको फोर्टी परसेंट स्कोर करना होगा जनरल कैटेगरी के लिए और अदर कैटेगरी के लिए जो है रिजर्व कैटेगरी के लिए थर्टी परसेंट। इसके बाद जो सेकंड पेपर रहेगा वो एडवांस टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, जिसमें कि स्क्रीन स्टेज वन और स्टेज टू जो रहेगा वो एडवांस रहेगा। इसके साथ ही जो है इसमें सेकंड स्टेज जो रहेगी वो एडवांस टेस्ट रहेगी, जिसमें कि all candidate screen in stage one will be allowed to take under stage two. तो पहले जो है आपका स्टेज वन रहेगा और इसके बाद आपका स्टेज टू जो है एडवांस टेस्ट रहेगा। तो एडवांस टेस्ट में क्या रहने वाला है कि आपके सब्जेक्टिव जो फार्मेसी फील्ड से क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें कि फिफ्टी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है। तो सेम क्राइटेरिया रहने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पर अगर आप देखें तो इसमें जो मेरिट लिस्ट निकलेगी वो आपके किसके बेसिस पे निकलेगी, एडवांस टेस्ट के बेसिस पे निकलेगी। यहाँ पर आप फोर्थ पॉइंट पढ़ें, merit list of candidates will be appear after second stage based upon the score obtain in stage two. तो इसमें जो है सेकंड स्टेज काफ़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए रहेगी, जो कि फार्मेसी फील्ड से आपके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे जो है एक नोट दिया गया है जिसमें लिखा गया है स्टेज वन जो कि प्रीलिम्स रहेगा और जो स्टेज टू है advance will be conducted in a single session as section A and section B. मतलब जो आपका स्टेज वन है प्रीलिम्स और जो स्टेज टू है मेंस, जो मतलब आपका एडवांस रहेगा वो एक ही दिन कराया जाएगा, क्योंकि पहले स्टेज में फिफ्टी क्वेश्चन, सेकंड स्टेज में फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही जो टेस्ट रहेगा वो आपके तीन घंटे का रहेगा। इस जो आपकी रिस्पॉन्स शीट है second stage advance will be evaluated on those candidate who qualify in stage prelims. तो सेम डे आपका ये एग्ज़ाम रहेगा। इसके साथ ही जो है ट्रेड और स्किल टेस्ट भी आपका कराया जाएगा, तो वो आपका शॉर्ट लिस्ट कराया जाएगा, तो उसके लिए आपको बाद में से बुलाया जाएगा, जिसमें कि चार या पाँच गुना जो है कैंडिडेट्स को इसमें बुलाया जाता है। ठीक है, तो ये आपका जो है ट्रेड टेस्ट बाद में जो है रहेगा, उसके बारे में जो अदर से नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। इसमें जो है आपको एस सी एस टी को फाइव ईयर का रिलैक्सेशन और ओ बी सी को थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन जो है प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसका जो है आप लोगों को पूरा पढ़ लेना है और फिजिकल हैंडीकैप को टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन रहेगा। जो फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ आपको फॉर्म फ़ीस देखने को मिलेगी। इसके साथ ही जितने भी एस सी कैंडिडेट्स हैं, एस टी कैंडिडेट्स हैं, फिजिकल हैंडीकैप है, वुमेंस हैं, तो उनको कोई भी फ़ीस आपको देखने को नहीं मिलेगी। इसके साथ ही अगर आप इसके एडवांस टेस्ट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमसे ज्वाइन हो सकते हैं, जो कि क्रैश कोर्स आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें कि सारे जितने भी आपके Pharmacist से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, previous year question paper competitive exam के, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम के रहते हैं और जो ये एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है इसके भी Previous year question paper आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, Mock test आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप जो है हमसे ज्वाइन हो सकते हैं, हमें व्हाट्सअप करें इस नंबर पे, जिसमें कि आपको पूरी जो है टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी। जो कोर्स की फ़ीस रहने वाली वो सिर्फ और सिर्फ टू डबल नाइन रहेगी। तो इसके रिगार्डिंग सारा अपडेट आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया जाएगा, तो आप वहां से चेकआउट करके व्हाट्सएप में हमें टेक्स्ट मैसेज करें, उसके बाद हम आपको सारी डिटेल्स वहां से प्रोवाइड करा देंगे। तो ये जो है आपको कोर्स को जो है आप लोग हमसे परचेज़ कर सकते हैं, जिसमें कि हम आपको पूरी एडवांस टेस्ट के रिगार्डिंग सारी जो है जानकारी प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, तो ये हो गया एडवांस टेस्ट। इसके साथ ही जो है एज क्राइटेरिया आपने देख लिया, फीस रिलैक्सेशन में आपने देख लिया कि किन किन को जो है फीस में आपको छूट मिलेगी, और हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए और जो है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए रहेगी। एग्ज़ाम जो रहेगा वो आपका सीबीटी मोड, ऑनलाइन मोड में जो है रहेगा। इसके साथ ही जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे वो इंग्लिश और हिंदी में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और इसमें स्क्रीनिंग टेस्ट जो है रहता है। इसके बाद हम नेक्स्ट चीज़ें आप लोग देख सकते हैं जो इसमें इंपॉर्टेंट रहेगा कि एग्ज़ाम सेंटर आपको कहाँ-कहाँ देखने को मिलेंगे। तो ये जो है 25 एग्ज़ाम सेंटर आपको देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे जाके आप लोग अपने एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये जो है इसके एग्ज़ाम सेंटर आपको पूरे ऑल इंडिया आप लोग देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसमें सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और तीन एग्ज़ाम सेंटर आपको जो है चूज़ करने होंगे, जिसमें कि फर्स्ट चॉइस आपको जहां आप करेंगे तो वो आपको मिल जाएगी। तो जितनी जल्दी आप लोग फॉर्म फिलअप करेंगे उस हिसाब से आपको जो है एग्ज़ाम सेंटर जो है अलॉट हो जाएंगे। इसके साथ ही अप्लाई करने का जो लिंक है वो एक्टिव हो चुका है, इस पर भी वीडियो हम जल्द से जल्द आपके लिए बनाएंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो आप लोग चैनल के साथ मेक श्योर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो ये पूरा अपडेट रहेगा जिसमें कि हमने बात करी फार्मासिस्ट में जो फार्मेसी का जो एग्ज़ाम रहने वाला है किस तरीके से रहेगा, क्या एज क्राइटेरिया है, किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है। और अगर आप इसका कोर्स परचेज़ करना चाहते हैं क्रैश कोर्स, जिसमें कि पूरे previous year question mock test आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, तो इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट रहेगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।